जय गुर्देव मैं भाबु राम यादव जय गुर्देव धर्म पचारक संस्था मतुरा का राष्ट्री महामंत्री हूँ हमारी संस्था के प्रमुक पोज्य पंकज्य महराज इन दिनो जय गुर्देव जनम्भूम खितावरा धाम जिला इट्यावा में है 17-21 मई तत परम पोज्य बाबा जय गुर्देव जी महाराज का आठवा पावन बार्षिक भंडारा महापर्व संस्था प्रमुक के आदेशा नुसार पूरे देश में घर घर अरसो लास के साथ मनाय गया जय गुर्देव धर्ण प्रचारक संस्था मतुरा बाइस्विक महामारी कोविड उन्नीस की राष्ट्री और सामाजिक आपदा के संकट में देश के साथ खड़ी है और हम सब लोगों को एक जुट होकर इस लड़ाई को लड़ना है और कोरोना को हरा देना है बरतमान में कोरोना मीटर के ताजा आंकड़े कंभेर चिन्ता के बिशे हैं अभक्ष भोजन और नसा खोरी का प्रभाव भावी पीडियों पर पड़े बिना नहीं रह सकता खान पान का हमारे चिन्तन और विचारों पर गहरा संबंध है मांसाहार गर्म निजाज भोजन है और यह दूसित विचारों का जनक आचरण हींता क्रोध हिंसा उनमात अपराद का कारण है सराब में हजारों बुराईयां हैं थोड़े से राजस्त्व के लोभ में नई पीड़ी वा आम जनुता को नसा खोरी की इल्लत में छोकना बुद्धिमानी नहीं सराब और मांसाहार महामारी के अच्छे वाहक हैं इनके सेवन से मानसिक और बैचारिक विक्रिती की जो महामारी फैलेगी वो हो कोविड उननीस से भी भया नख्याए संक्रमण की वृद्धी में मांस मचली अंडे और सराब की दुकाने खोलना सहायक है देश वा प्रदेश के करणधारों को इस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए रामचरित मानस की एक पंक्त है अर्क जवास पात बिन भयव। जस स्वराज पल उद्यम गयव। ताथ पर यह है बरसाथ की रितु आने पर अर्क और जवास यानि मदार आदि के पत्ते जड़ जाते हैं केवल दंठल बचता है जैसे सुराज के आने पर दोष्टों के उद्यम यानि दोष्टता प्रजनक धंधे खत्म हो जाते हैं बुराईयों की जड़ मांसाहा और सराब को बढ़ावा देना सुराज की भावना से तूर जाना है इस संबंध में हमारी संसथा के प्रमुक पुज्य पंकत जी महराज की अपील के दृष्टिगत हम देश वा प्रदेश के जिम्मेदारों से अपील करते हैं की सराब मांस मचली अंडे की दूकानों को ततकाल बंद किया जाना चाहिए जिस से इस महामारी के खिलाफ लड़ी जा रही जंग को सरल्ता से जीता जा सके जय गुर्देर कर दो कर दो